Hi everyone, welcome back to another video. ये हमारे पास जो है ना React dot J S project series की 19 वीडियो है, जिसके अंदर जो है ना हम product list with cart functionality के साथ जो है ना प्रोजेक्ट क्रिएट करने वाले, यानी कि हमारे पास यहाँ पे एक प्रोडक्ट होंगे और उनको हम जो है ना Add to Cart भी कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले जो है ना हम अपने प्रोजेक्ट का डेमो देख लेते हैं कि एक्चुअली हमारे पास प्रोजेक्ट जो है ना किस तरह दिखने वाला है। तो यहाँ पे जो है ना मैंने अपना ब्राउज़र ओपन कर लिया है और यहाँ पे हमारे पास जो है ना हमारी एप्लीकेशन यहाँ पे रनिंग स्टेट पे है। सबसे पहले यहाँ पे हमारे पास हेडिंग आ रही है, उसके बाद जो है ना हमारे पास यहाँ पे तीन प्रोडक्ट हैं और उसके बाद यहाँ पे हमारे पास एक cart का सेक्शन है, ठीक है। और हम जो है ना इनको Add to Cart भी यहाँ पे कर सकते हैं। और फिलहाल अभी हमारे पास जो है देखो हमारे पास cart के अंदर जो है ना कोई भी आइटम यहाँ पे नहीं है। तो यहाँ पे मैं ऐड करता हूँ किसी भी आइटम को, तो फॉर एग्जांपल मैं जो है ना वायरलेस हेडफोन को यहाँ पे ऐड करता हूँ। तो यहाँ पे चेक करो हमारे जो है ना cart के अंदर वायरलेस हेडफोन ऐड हो चुका है, ठीक है। आप यहाँ से इसको रिमूव भी कर सकते हो और उसके बाद जो है ना आप इसका अगर अगेन आप करना चाहते हो यहाँ पे इसको ऐड, तो यहाँ पे चेक करो मैं अगेन ऐड करता हूँ। तो यहाँ पे चेक करो अब हमारे पास यहाँ पे एक मैसेज शो हो रहा है, this item is already in your cart, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना हम अपने इसी प्रोजेक्ट के अंदर देखेंगे। ओके मैं कर लेता हूँ। उसके बाद जो है ना हम अगर सेकंड आइटम को जो है ना अपनी cart के अंदर ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ पे देखो हमारे पास सेकंड आइटम भी हो चुका है, थर्ड को भी करना चाहते हो थर्ड भी हो चुका है। आप इनको यहाँ से रिमूव भी कर सकते हो। और अगर आपका ऑलरेडी एक आइटम यानी कि इस cart के अंदर है तो वो यहाँ पे ऐड नहीं होगा, आपको यहाँ पे मैसेज मिलेगा कि आपका आइटम जो है ना वो ऑलरेडी यहाँ पे ऐड है। इसको अगर मैं रिमूव करता हूँ और अगेन क्लिक करता हूँ यहाँ पे, तो आप देखो आप दोबारा हमारे पास जो है ना सक्सेसफुली cart के अंदर ऐड हो चुका है, यानी कि यहाँ पे आपके duplicate cart जो है ना ऐड नहीं होंगे। तो चलिए अब जो है ना हम इसको स्टेप बाय स्टेप क्रिएट करते हैं with the help of React dot J S. तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैंने अपना V S code editor open कर लिया है और उसके अंदर जो है ना मैंने यहाँ पे React की एप्लीकेशन को भी ऑलरेडी इंस्टॉल कर लिया है। आपको जो है ना स्क्रीन पे कमांड शो हो रही होगी, आप उस कमांड का यूज़ करके React की एप्लीकेशन को सक्सेसफुली इंस्टॉल कर सकते हो। उसके बाद जब आप इसको फर्स्ट टाइम रन करोगे तो आपको जो है ना कुछ इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा। अब यहाँ पे हमें जो है ना ये इंटरफेस नहीं चाहिए, हमें अपनी एप्लीकेशन क्रिएट करनी है प्रोडक्ट लिस्ट वाली, जिसके अंदर जो है ना हम उसको Add to Cart भी कर सकें। तो मैं अगेन जाऊँगा वी एस कोड एडिटर के अंदर और उसके बाद जाऊँगा एस आर सी फोल्डर के अंदर, और एस आर सी फोल्डर के अंदर हमारे पास एक फाइल मिलेगी हमें ऐप डॉट जे एस नाम से। इसको मैं यहाँ पे ओपन करूँगा और इसके अंदर हमारे पास जो बाय डिफ़ॉल्ट कोड है उसको मैं यहाँ से रिमूव कर दूंगा। तो हम यहाँ हेडर से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पे हमारे पास जो हेडर क्लोज हो रहा है ना इसको यहाँ से हम रिमूव कर देंगे। उसके बाद इसको मैं अपर जो है ना स्क्रॉल करूँगा तो यहाँ पे हमें जो है ना इंपोर्ट लोगो मिलेगा, ये भी हमें नहीं चाहिए तो इसको भी मैं यहाँ से रिमूव कर दूँगा। अब उसके बाद जो है ना मैं क्या करूँगा, app dot C S S file के अंदर जाऊँगा और यहाँ पे हमारे पास जो बाय डिफ़ॉल्ट सी एस एस हमें मिल रही है उसको यहाँ से मैं रिमूव कर दूँगा।
और उसके बाद जो है ना मैं अपनी यहाँ पे प्रोजेक्ट की जो सी एस एस है उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर दूँगा, ठीक है। अब मैं जो है ना आपको ओवरव्यू इस सी एस एस का दे देता हूँ। एक्चुअली जो है ना आप अपनी स्टाइलिंग अपनी मर्ज़ी के साथ भी कर सकते हैं, लेकिन इस जो है ना प्रोजेक्ट के अंदर हम स्टाइलिंग पे इतनी जो है ना बात नहीं करेंगे। यहाँ पे मैं आपको ओवरव्यू दे लेता हूँ और अगर आप यही स्टाइलिंग करना चाहते हो तो आप वीडियो पॉज करके इसको सेम टू सेम राइट कर सकते हो। अदरवाइज जो है ना आप मेरे GitHub अकाउंट पे जाके जो है ना इस प्रोजेक्ट के सोर्स को, को कोड को डाउनलोड करके वहाँ से जो है ना सी एस एस फाइल का यूज़ कर सकते हो, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे हमने यूनिवर्सल सेलेक्टर यूज़ किया है जिसके अंदर हम जो है ना मार्जिन जीरो, पैडिंग जीरो एंड हमारे पास जो बॉक्स साइजिंग है उसको मैंने यहाँ पे बॉर्डर बॉक्स दे दिया है। उसके बाद हमने यहाँ पे बॉडी को सिलेक्ट किया है, टारगेट किया है, उसके हम फॉन्ट फैमिली हमने उसको दे दिया और बैकग्राउंड उसको हमने यहाँ पे कुछ अप्लाई कर दिया है। उसके बाद यहाँ पे हम एक ऐप हेडर नाम से क्लास बनाएंगे जिसको मैंने ये स्टाइलिंग दी है, ठीक है। एंड उसके बाद हम एक ऐप कंटेनर नाम से बनाएंगे जिसके अंदर हमारे पास जो है ना प्रोडक्ट शो होंगे और कार्ड लिस्ट शो होगा, तो उसको मैंने यहाँ पे ये जो है ना स्टाइलिंग दे दी है। उसके बाद हमारे पास एक प्रोडक्ट लिस्ट स्टाइल आएगी, यानी कि हमारे पास यहाँ पर कंपोनेंट का प्रोडक्ट लिस्ट का, उसको मैंने यहाँ पे डिस्प्ले ग्रिड और उसके बाद गैप वेट और उसकी जो कॉलम है उसको यहाँ पे मैंने मेंशन किया है। उसके बाद हम यहाँ पे एक प्रोडक्ट कार्ड बनाएंगे जिसके अंदर हमारे पास डिफरेंट यानी कि कार्ड शो जब हम करेंगे तो उसका जो है ना एक सेक्शन क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पे हमने उसको यहाँ पे स्टाइल किया है। देन उसके ऊपर हम जो है ना कार्ड के ऊपर होवर लगाएंगे तो हमारे पास उसके ऊपर ट्रांसफॉर्म स्केल का हमने कर दिया, यानी कि थोड़ा सा पॉपअप होके हमें मिले। उसके बाद जो है ना हमारे पास प्रोडक्ट कार्ड जो के अंदर जो हमारे पास पी आएगा वो हमने यहाँ पे उसको स्टाइल किया है। फिर इमेज जो आएगी उसको स्टाइल किया है। देन उसके बाद जो है ना हमारे पास जो बटन आ रहा है उसको हमने यहाँ पे स्टाइल कर लिया, ठीक है। एंड उसके बाद हमारे पास जो है ना कार्ड के लिए स्टाइलिंग है, जो हम जो है ना Add to Cart वाला सेक्शन बनाएंगे उसके लिए हमने यहाँ पे स्टाइलिंग राइट किया है। देन उसके बाद हमने एच टू ले लिया है जो हमारे पास हेडिंग आएगी, और उसके बाद जो हमारे पास लिस्ट आएंगी उसको मैंने यहाँ पे स्टाइल किया है। एंड कार्ड एटम यहाँ पे क्लास बनाई है। एंड उसके बाद यहाँ पे आप चेक कर सकते हो मैंने ये सारी चीज़ें जो है ना यहाँ पे राइट कर दी। और ये हमारे पास जो है ना सी एस एस ये हमारे पास मोबाइल के वर्जन के लिए है, ठीक है। तो आप ये भी चेक कर सकते हो। आई होप यहाँ तक जो है ना आपको प्रॉपर्ली समझ आ चुकी होगी। आप जो है ना स्टाइलिंग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से कर सकते हो। और अगर आपको स्टाइलिंग का नहीं पता तो आप जो है ना डायरेक्ट मेरे कोड को जो है ना GitHub अकाउंट से डाउनलोड करो और उसकी जो सी एस एस फाइल है ना उसको कॉपी करके अपनी सी एस एस फाइल से रिप्लेस कर दो, तो आपका काम हो जाएगा। और बाकी जो है ना आपने फंक्शनैलिटी देखनी है तो मेरी जो है ना इस वीडियो को कंप्लीट देख लेना, ठीक है। तो अब मैं क्या करूँगा, app dot C S S file को यहाँ से क्लोज़ करता हूँ और उसके बाद जो है ना यहाँ पे ऐप डॉट जे एस के अंदर हम थोड़ी सी चेंजें कर लेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सबसे पहले जो है ना यहाँ पे डिव के अंदर एक मैं लूँगा हेडर टैग और इसको मैं यहाँ पे क्लास दूंगा ऐप हेडर, और इसके अंदर जो है ना मैं यहाँ पे एच वन राइट करूँगा और एच वन के अंदर जो है ना मैं यहाँ पे एक हेडिंग दूंगा product list with यहाँ पे जो है ना विद कार्ड, ठीक है। मैं यहाँ पे फाइल सेव कर लेता हूँ और अगेन जाता हूँ ब्राउज़र के ऊपर, तो यहाँ पे देखो हमारे पास एक हेडिंग आ चुकी है, ठीक है। आप यहाँ पे आइकन भी यूज़ कर सकते हो, मैं यहाँ पे आइकन यूज़ नहीं कर रहा। उसके बाद जो है ना मैं अगेन वी एस कोड एडिटर के अंदर जाता हूँ और यहाँ पे जो है ना मैं अब क्या करूँगा, एक और डिव ले लूँगा इस हेडर के नीचे और इसको मैं यहाँ पे नाम दे दूँगा ऐप कंटेनर। अब इस कंटेनर के अंदर हमारे पास क्या चीज़ें आएंगी, हमारे पास यहाँ पे दो चीज़ें आएंगी। यहाँ पे हम एक अलग अलग कंपोनेंट क्रिएट करेंगे, एक हमारे पास होगा प्रोडक्ट लिस्ट के रिलेटेड और एक होगा हमारे पास कार्ट के रिलेटेड, ठीक है। तो यहाँ पे एस आर सी फोल्डर के अंदर जाता हूँ और यहाँ पे जो है ना मैं एक न्यू फोल्डर क्रिएट करता हूँ जिसको मैं यहाँ पे नाम दूंगा कंपोनेंट्स, और इस फोल्डर के अंदर मैं एक फ़ाइल क्रिएट कर लूँगा जिसको मैं यहाँ पे नाम दूंगा product list dot J S X. अब इसके अंदर जो है ना मैं बेसिक सा जो हमारे पास कंपोनेंट आता है react का उसको मैं यहाँ पे क्रिएट कर लेता हूँ। मैं यहाँ पे राइट करूँगा और ए एफ सी, ये हमारे पास अमिट है जो हमारे पास जो है ना हमें react का कंपोनेंट क्रिएट करके देती है। अब इसके अंदर हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसके अंदर जो है ना हम, अ, इंपोर्ट जो react हो रहा है इसको हम रिमूव कर देते हैं। अगर ये आप राइट करो ना करो आपका जो है ना एप्लीकेशन पे कोई भी असर नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे एक हमने डिव लिया है तो हम डिव को रिमूव करते हैं और react फ्रैगमेंट का यूज़ करते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे डिव डॉट, यहाँ पे मैं इसको नाम देता हूँ प्रोडक्ट लिस्ट, ठीक है। अब इसके अंदर जो है ना हम अपना कार्ड बनाएंगे, इसको मैं फॉर्मेट डॉक्यूमेंट कर लेता हूँ। तो यहाँ पे हमारे पास फॉर्मेट डॉक्यूमेंट, अब इसके अंदर हमारे पास जो है ना कार्ड आएगा, ठीक है। तो उसको हम यहाँ पे क्या करेंगे, तो सबसे पहले मैं यहाँ पे जो है ना अपने जो डेटा होगा ना उसको मैं यहाँ पे ले लेता हूँ, ठीक है, जो हमारे पास कार्ड का डेटा होगा। तो यहाँ पे मैंने जो है ना डेटा यहाँ पे ऑलरेडी जो है ना एक एरे बनाया हुआ है, इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ और उसके बाद जो है ना एस आर सी फोल्डर के अंदर हम एक न्यू फाइल क्रिएट करते हैं एस आर सी फोल्डर के अंदर, ठीक है, डेटा डॉट जे एस नाम से, और इसके अंदर यहाँ पे मैं कोड को पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। मैं आप जो है ना एक्सप्लोरर को यहाँ से क्लोज करता हूँ, आपको यहाँ पे समझा देता हूँ कि एक्चुअली इसके अंदर है क्या चीज़। तो यहाँ पे जो है ना सबसे पहले हमने एक, अ, अब एरे क्रिएट किया है, उस एरे के अंदर हमारे पास डिफरेंट ऑब्जेक्ट आ रहे हैं, ठीक है। एक ऑब्जेक्ट है हमारे पास एक कार्ड के लिए, दूसरा ऑब्जेक्ट है जो हमारे पास दूसरे कार्ड के लिए होगा और तीसरा हमारे पास होगा थर्ड कार्ड के लिए, ठीक है। यानी कि ये हमारे पास तीन कार्ड का यहाँ पे डेटा आ चुका है। तो इसके अंदर हमारे पास एक आईडी आ रही है क्योंकि हर कार्ड की आईडी अपनी यूनिक होगी। उसके बाद उसका टाइटल आ रहा है, उसकी प्राइस आ रही है और उसका इमेज जो है ना वो हमारे पास यहाँ पे आ रहा है, ठीक है। इमेज को मैंने यहाँ पे लिंक कॉपी करके यहाँ पे अप्लाई किया हुआ है। आप जो है ना डायरेक्ट इमेज भी यहाँ पे यूज़ कर सकते हो डाउनलोड करके, लेकिन यहाँ पे मैंने जो है ना लिंक का यूज़ किया हुआ है। अब हम क्या करेंगे, नेक्स्ट स्टेप में जाएंगे प्रोडक्ट लिस्ट के अंदर और जो हमारे पास डेटा है ना इसको यहाँ पे हम इंपोर्ट कर लेंगे। तो मैं यहाँ पे ऐड करूँगा इंपोर्ट प्रोडक्ट्स फ्रॉम डेटा, ठीक है। हमारे पास अब जो है ना, अ, प्रोडक्ट जो है ना हमारे पास इंपोर्ट हो चुके हैं। अब हमें इसको यूज़ करना है, तो इसको यूज़ करने के लिए हम यहाँ पे एक कार्ड कंपोनेंट बनाएंगे, ठीक है।
तो मैं यहाँ पे सेव करता हूँ फाइल को और एक्सप्लोरर को ओपन करता हूँ और इस कंपोनेंट के अंदर हम एक और कंपोनेंट क्रिएट करेंगे। मैं यहाँ पे करता हूँ न्यू फाइल और यहाँ पे मैं राइट करता हूँ product cart dot J S X. अब इसके अंदर जो है ना मैं simple R A F C write करूँगा और यहाँ पे हमारे पास react का कंपोनेंट क्रिएट हो जाएगा। उसके बाद जो है ना मैं डिव की जगह यहाँ पे react का फ्रैगमेंट यूज़ करूँगा और यहाँ पे मैं एक डिव लूँगा जिसको मैं यहाँ पे क्लास नेम दे दूँगा प्रोडक्ट cart, ठीक है। और इस डिव के अंदर यहाँ पे मैं सबसे पहले जो है ना I am G ले लेता हूँ, ठीक है, जिसके अंदर हमारे पास इमेज आएगी। तो यहाँ पे मैं इमेज के अंदर फ़िलहाल कोई चीज़ यहाँ पे नहीं डालता और यहाँ पे मैं राइट कर देता हूँ इमेज, ठीक है। देन उसके बाद जो है ना हमारे पास एक पैराग्राफ टैग आएगा जिसके अंदर हम जो है ना प्राइस लेंगे और यहाँ पे मैं डॉलर का यूज़ करता हूँ और हमारे पास प्राइस जो होगी ना वो हमारे पास डॉलर में होगी। तो यहाँ पे मैं जो है ना हंड्रेड डमी टैक्स ले लेता हूँ, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे जो है ना एच थ्री आएगा जिसके अंदर हमारे पास टाइटल आएगा हमारे प्रोडक्ट का, ठीक है। तो यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूँ कुछ भी, यहाँ पे फिलहाल मैं डमी टैक्स ले रहा हूँ टाइटल। फिर उसके बाद हम इसको डायनामिकली चेंज करेंगे। उसके बाद जो है ना इस प्राइस के बाद हम यहाँ पे एक बटन लेते हैं जिस जो हमारे पास काम करेगा प्रोडक्ट को ऐड करेगा cart के अंदर, ठीक है। तो यहाँ पे मैं राइट करता हूँ add to cart और इसके बाद जो है ना इसको मैं यहाँ पे क्लास नेम दे देता हूँ button add to cart. Save करता हूँ फाइल को। अब हम क्या करेंगे, जो हमने ये cart कंपोनेंट बनाया है इसको हम जो है ना प्रोडक्ट लिस्ट के अंदर यहाँ पे इंपोर्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा import product cart from product cart और उसके बाद यहाँ पे जो हमने डिव लिया है ये वाला, इसके अंदर हम इसको यूज़ कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा प्रोडक्ट cart और इसको मैं यहाँ पे क्लोज कर दूंगा, ठीक है। इसकी मैं फॉर्मेटिंग ठीक कर लेता हूँ। उसके बाद हम जाते हैं प्रोडक्ट cart के अंदर और इसकी जो हमारे पास फॉर्मेटिंग है उसको भी मैं यहाँ पे सही कर लेता हूँ, ठीक है। I hope यहाँ तक आपको समझ आ चुकी होगी। अब हम जाते हैं अपने ब्राउज़र के ऊपर और इसको मैं लोड करता हूँ। तो अभी यहाँ पे हमें कोई चीज़ भी नहीं शो हो रही। क्यों नहीं हो रही? क्योंकि हमने जो प्रोडक्ट लिस्ट वाला कार्ड है इसको हमने अपनी ऐप डॉट जे एस के अंदर यहाँ पे इंपोर्ट नहीं किया। तो अब क्या करूँगा, मैं प्रोडक्ट लिस्ट को यहाँ पे ऐप डॉट जे एस के अंदर जो है ना इंपोर्ट कर लूँगा, क्योंकि ऐप डॉट जे एस हमारे पास एक मेन फाइल है जिसके अंदर जो है ना हम अपने डेटे को शो करा रहे हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा, सॉरी सबसे पहले मैं इंपोर्ट कर लूँगा। यहाँ पे मैं राइट करूँगा इंपोर्ट और प्रोडक्ट लिस्ट, सॉरी यहाँ पे हम जो है ना प्रोडक्ट कार्ड को नहीं इंपोर्ट करेंगे, प्रोडक्ट लिस्ट को करेंगे, क्योंकि हमारे पास जो है ना मेन कंपोनेंट हमारे पास क्या है, प्रोडक्ट कार्ड का मेन कंपोनेंट है प्रोडक्ट लिस्ट। तो हमने जो है ना इसको यहाँ पे इंपोर्ट करना है, ठीक है। ऐप डॉट जे एस के अंदर जाता हूँ और यहाँ पे मैं अगेन राइट करता हूँ इंपोर्ट प्रोडक्ट लिस्ट और इसको जो है ना यहाँ पे मैं कुछ इस तरह यूज़ कर लूँगा प्रोडक्ट लिस्ट।
फाइल को मैं सेव कर लेता हूँ। अब अगेन जाता हूँ ब्राउज़र के ऊपर, यहाँ पे चेक करो हमारे पास एक कार्ड आ चुका है, ठीक है। उसके बाद जो है ना हमें यहाँ पे इसकी इमेज भी चाहिए और कार्ड के रिलेटेड हमारे पास जो टाइटल है वो भी चाहिए और उसकी प्राइस भी हमारे पास डायनामिकली हो, ठीक है। तो यहाँ पे देखो डेटे डॉट जे एस के अंदर हमारे पास जो है ना तीन कार्ड की वैल्यू है, ठीक है, और इनकी जो है ना हमारे पास टाइटल, इमेज और सारी चीज़ें यहाँ पे डिफरेंट आ रही है। तो हम इसको डायनामिकली यहाँ पे चेंज करेंगे कार्ड के अंदर। तो अब हम जाएंगे प्रोडक्ट कार्ड के अंदर, सॉरी प्रोडक्ट लिस्ट के अंदर, और प्रोडक्ट लिस्ट के अंदर जो हमने यहाँ पे प्रोडक्ट जो है ना यूज़ किया है इसके ऊपर हम यहाँ पे मैप मेथड का यूज़ करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना जो कार्ड हमारे पास आ रहा है प्रोडक्ट कार्ड, इसको मैं कंपोनेंट को यहाँ से कट करता हूँ और यहाँ पे मैं जे एक्स एक्स का यूज़ करूँगा। सबसे पहले राइट करूँगा प्रोडक्ट्स और डॉट मैप मेथड, और उसके बाद जो है ना यहाँ पे मैप मेथड हमारे पास रिटर्न करेगा एक सिंगल प्रोडक्ट। देन इसके अंदर जो है ना हम अपने प्रोडक्ट कार्ड जो हमारे पास ये है इंपोर्ट किया था उसको यहाँ पे हम पास कर देंगे, ठीक है। अब इसमें हम प्रॉप्स सेंड करेंगे। प्रॉप्स सबसे पहले हमारे पास एक आएगी की, क्योंकि हर एक की की हमारे पास डिफरेंट होगी ताकि हम उसको ऐड करें तो हमारे पास ऐड भी वही हो और उसके बाद हम उसको डिलीट करना चाहें तो आईडी के थ्रू उसको हम डिलीट भी कर सकें, ठीक है। देन उसके बाद हमारे पास जो है ना हर एक प्रोडक्ट की जो टाइटल है, यहाँ पे देखो डेटा डॉट जे एस के अंदर हर प्रोडक्ट जो हमारे पास टाइटल है ना वो भी चेंज है, प्राइस भी चेंज है, तो इमेज भी चेंज है, तो हम ये सारी चीज़ें यहाँ पे गेट कर लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ना मैं राइट करूँगा प्रोडक्ट और उसके बाद हमारे पास जो प्रोडक्ट आ रहा है इसको मैं यहाँ पे सेंड कर दूँगा, ठीक है, एज अ प्रॉप्स। अब उसके बाद हम जाएंगे प्रोडक्ट कार्ड के अंदर और हम इसको जो है ना एक्सेप्ट कर लेंगे। तो मैं प्रोडक्ट कार्ड के अंदर जाता हूँ और उसके बाद जो है ना जो हमने यहाँ पे प्रोडक्ट वाली जो है ना, अ, सेंड किया है प्रॉप्स, इसको यहाँ पे मैं एक्सेप्ट कर लूँगा। तो यहाँ पे मैं जाके कर्ली ब्रैकेट्स का यूज़ करूँगा और यहाँ पे मैं राइट कर देता हूँ प्रोडक्ट, ठीक है। आपने स्पेलिंग जो है ना यहाँ पे सेम राइट करना है इसी तरह। उसके बाद जो है ना अब इसकी वैल्यू को हम यूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास इमेज को यहाँ जो है हमारे पास एस आर सी आ रहा है, यहाँ पे मैं इसको रिमूव करता हूँ और यहाँ पे मैं कर्ली ब्रैकेट्स का यूज़ करूँगा और यहाँ पे मैं राइट करूँगा प्रोडक्ट डॉट इमेज, ठीक है। क्योंकि अब हमारे पास डेटे के अंदर देखो प्रोडक्ट के अंदर हमारे पास इमेज की है और उसकी यहाँ पे वैल्यू आ रही है, ठीक है। तो हम यहाँ पे जो है ना प्रोडक्ट डॉट इमेज यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद हम ऑल्ट के अंदर भी यहाँ पे राइट कर लेते हैं प्रोडक्ट डॉट टाइटल, ठीक है। यहाँ तक आई होप आपको समझ आ चुकी होगी। अब प्रोडक्ट डॉट टाइटल मैंने यहाँ पे क्यों ऐड किया है, क्योंकि हमारे पास जो है ना यहाँ पे, यहाँ पे चेक करो मैंने स्पेलिंग मिस्टेक कर दी है, तो यहाँ पे मैं प्रोडक्ट सेम राइट करता हूँ और यहाँ पे भी प्रोडक्ट, आपने जो है ना स्पेलिंग का खास ख्याल रखना है, नहीं तो आपको जो है ना बाद में एरर मिले, ठीक है। अब यहाँ पे हमारे पास जो है ना प्रोडक्ट का टाइटल, अगर हमें इमेज यहाँ पे शो नहीं होती, ये किसी भी जो है ना वजह से हमारे पास इमेज रीलोड नहीं होती, तो उसको यहाँ पे हमें टाइटल शो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे इसको हम क्लास नेम ही यहाँ पे दे देते हैं, इसमें मैं राइट करूँगा प्रोडक्ट और इमेज, और जी कर लेता हूँ, फाइल को सेव करता हूँ और अब जाते हैं हम ब्राउज़र के ऊपर। तो यहाँ पे चेक करो, अब हमारे पास जो है ना इमेज भी शो हो रही है, हर प्रोडक्ट की जो हमारे पास डिफरेंट इमेज शो हो रही है, ठीक है। अब इनके टाइटल को भी हम चेंज करना है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, वी एस कोड एडिटर के अंदर जाऊँगा और यहाँ पे टाइटल की जगह जो है ना यहाँ पे मैं कर्ली ब्रैकेट्स यूज़ करके यहाँ पे मैं राइट करूँगा प्रोडक्ट डॉट टाइटल एंड उसके बाद जो है ना यहाँ पे जो हमारे पास आ रहा है प्राइस, तो यहाँ पे हम राइट करेंगे प्रोडक्ट डॉट प्राइस, ठीक है। मैं फाइल सेव करता हूँ, ब्राउज़र के ऊपर जाते हैं तो आप यहाँ पे चेक करो हमारे पास सारी चीज़ें यहाँ पे प्रॉपरली वर्क कर रही हैं। अब यहाँ पे हमने जो है ना ऐड करना है functionality add to cart के ऊपर, ठीक है। तो ये हम कर लेते हैं। अभी हम जो है ना ऐड कर रहे हैं, कुछ भी यहाँ पे शो नहीं हो रहा। तो इसके लिए हम जाएंगे अगेन वी एस कोड एडिटर के अंदर और अब जाएंगे हम ऐप डॉट जे एस के अंदर और ऐप डॉट जे एस के अंदर जाने के बाद यहाँ पे जो है ना हम इंपोर्ट करेंगे यूज स्टेट को, ठीक है। मैं यहाँ पे इंपोर्ट करता हूँ यूज स्टेट। अब जो है ना सबसे पहले इसके वेरिएबल हम यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा कॉन्स्ट और इसके अंदर जो है ना हम cart लेते हैं, क्योंकि हमारे पास जो है ना वैल्यू कहाँ पे स्टोर होगी, इस cart वेरिएबल के अंदर, ठीक है। देन उसके बाद हम यहाँ पे फंक्शन राइट करते हैं सेट cart नाम से। उसके बाद जो हमारे पास इनिशियल वैल्यू होगी यूज स्टेट की, वो हमारे पास एक एम्प्टी एरे होगा, क्योंकि हमारे पास मल्टीपल वैल्यू cart के अंदर आएंगी तो उसको हम एरे के अंदर स्टोर करेंगे, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं console dot write, dot log write करता हूँ और उसके अंदर जो है ना मैं इस cart वेरिएबल को स्टोर कर लेता हूँ, ठीक है, यानी कि राइट कर लेता हूँ। अब इसकी जो वैल्यू होगी ना वो हमें यहाँ पे इस cart के अंदर कंसोल के अंदर शो हो जाएंगी। अब हम एक फंक्शन यहाँ पे क्रिएट करेंगे जो हमारे पास होगा, हैंडल करेगा। जैसे हम जो है ना इस बटन के ऊपर क्लिक करें तो हमारा जो ये यानी प्रोडक्ट है वो हमारे पास cart के अंदर जो है ना ऐड हो जाए। तो उसके लिए हम यहाँ पे एक फंक्शन ऐड करेंगे, ठीक है। तो फंक्शन के लिए यहाँ पे मैं राइट करूँगा कॉन्स्ट और हैंडल add to cart, ठीक है। और इस ये हमारे पास एक एरो फंक्शन होगा और ये हमारे पास एज आ पैरामीटर लेगा प्रोडक्ट, ठीक है। देन उसके बाद यहाँ पे हम राइट करेंगे इफ कंडीशन लगाएंगे cart डॉट सम। यहाँ पे मैं जो है ना ये कोड राइट कर लेता हूँ, item and item dot I D is equal to is equal to is equal to product dot I D. मैं फाइल को सेव करता हूँ। तो यहाँ पे जो है ना हम इस लाइन को समझ लेते हैं। इस लाइन में मैंने हमने क्या लिखा है कि इस cart के अंदर अगर कोई भी वैल्यू ऑलरेडी हमारे पास मौजूद है, यानी कि फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं जो है ना फाइल को सेव कर लेता हूँ कुछ इस तरह। तो अब यहाँ पे देखो हमारे पास जो है ना अगर ये प्रोडक्ट ऑलरेडी फर्स्ट जो प्रोडक्ट है ऑलरेडी cart के अंदर है तो वो यहाँ पे हमें चेक करेगा, ठीक है। चेक करेगा तो उस हिसाब से जो है ना हम अपने यूज़र को शो कराएंगे ताकि वो duplicate जो है ना एक ही cart को दो बार जो है ना ऐड ना कर सके, ठीक है। तो अब यहाँ पे सम जो मेथड है हमने यूज़ किया है, सम मेथड हमारे पास एक जावास्क्रिप्ट का फंक्शन है जो हमारे पास एटलीस्ट वन वैल्यू को चेक करता है, ठीक है। अगर हमारे पास जो है ना cart होगा तो ये हमारे पास ट्रू वैल्यू को इंटर कर देगा, ठीक है, यानी कि हमें ट्रू वैल्यू दे देगा दे देगा, ठीक है।
क्योंकि सम जो है ना ये हमारे पास एक बुलियन जो है ना रिटर्न करता है, तो ये ट्रू एंड फॉल को रिटर्न करेगा। अगर इसको हमारे पास इस इसके अंदर कोई भी कार्ड की वैल्यू मिल जाती है तो ये हमें जो है ना ट्रू रिटर्न कर देगा। उसके बाद हमारे पास जो इसके अंदर कंडीशन होगी ना वो रन हो जाएगी। तो यहाँ पे मैं कंडीशन में क्या करूँगा, एक अलर्ट मैसेज शो कराऊंगा, ठीक है। मैं रन करूँगा this item is already in your cart, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे मैं सिंपल रिटर्न कर दूंगा एम्प्टी, ठीक है, कुछ भी यहाँ पे हम रिटर्न नहीं करेंगे, ठीक है। अब जो है ना यहाँ पे मैं फाइल को सेव कर लेता हूँ एंड उसके बाद जो है ना हम यहाँ पे इसके इफ़ के बाद यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस सेट जो कार्ड है इस फंक्शन का यूज़ कर लेंगे, सेट कार्ड, और उसके बाद यहाँ पे जो है ना मैं इसके अंदर राइट कर लेता हूँ जो हमारे पास कार्ड के अंदर प्रीवियस वैल्यू होगी और हम जो न्यू वैल्यू यहाँ पे ऐड करेंगे वो हमारे पास यहाँ पे इस कार्ड के अंदर सेट हो जाएगी, ठीक है। तो अब मैंने ये फाइल को सेव किया है। अब जो है ना हम इसको एक यहाँ पे कमेंट भी दे देते हैं कि ये फंक्शन हमारे पास किस लिए है, हैंडल add to cart. अब इसको जो है ना हम यूज़ करेंगे, तो यूज़ करने के लिए हम जाएंगे अगेन प्रोडक्ट कार्ड लिस्ट के अंदर। यहाँ पे देखो जो हमने कंपोनेंट यूज़ किया है इसके अंदर जो है ना हम एज अ प्रॉप्स इसको सेंड करेंगे। तो यहाँ पे मैं राइट करता हूँ हैंडल add to cart और इसके अंदर जो है ना सेम यही मैं फंक्शन कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। अब इसको जो है ना हम एक्सेप्ट करेंगे प्रोडक्ट लिस्ट के अंदर। तो अब यहाँ पे जो है ना मैं जाऊँगा यहाँ पे और यहाँ पे जो है ना मैं सिंपली इसको यहाँ पे एक्सेप्ट कर लूँगा। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा यहाँ पे हैंडल add to cart, ठीक है। आपने स्पेलिंग सही राइट करने हैं। उसके बाद अब इसको मैंने जो है ना इस प्रोडक्ट के अंदर जो है ना एज अ प्रॉप सेंड करूँगा, ठीक है। जो हमने प्रोडक्ट कार्ड बनाया ना इसके अंदर जो है ना एज अ जो है ना प्रॉप सेंड करूँगा। तो यहाँ पे मैं राइट करता हूँ ऑन, तो आप सिंपली ये भी राइट करते हो, मैं यहाँ पे ऑन हैंडल कार्ट में राइट कर देता हूँ, ठीक है। उसके अंदर आप सेम यही फंक्शन पास कर देना, ठीक है। अब यहाँ पे इसका नेम जो है ना कोई भी राइट कर सकते हो, लेकिन उसके जो फंक्शन यहाँ पे आप ले रहे हो जो प्रॉप्स उसको यहाँ आपने सेम सेंड करना है, ठीक है। अब मैं जाऊँगा प्रोडक्ट कार्ड के अंदर और इसको यहाँ पे हम एक्सेप्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा ऑन। अब यहाँ पे जो है ना आपने ये जो चीज़ राइट की है ना इसी सेम इसी चीज़ को यहाँ पे आपने राइट करना है, ठीक है, ऑन हैंडल कार्ड को। और उसके बाद जो है ना अब हमारे पास जो बटन है ना, बटन के अंदर आप यहाँ पे हम राइट करेंगे इस फंक्शन को। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा ऑन क्लिक। जैसे हम बटन के ऊपर क्लिक करें तो ये हमारे पास एक कॉल बैक फंक्शन होगा, ये जो हमें वैल्यू रिटर्न करेगा। वैल्यू में क्या देगा, ऑन add to cart. यहाँ पे मैं राइट करता हूँ यही सेम वैल्यू जो हमने यहाँ पे हैंडल कार्ड वाली की है। उसके बाद जो है ना इसके अंदर हम रिटर्न करा देंगे प्रोडक्ट को, ठीक है।
फाइल को मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ, ठीक है। I hope यहाँ तक जो है ना आपको समझ आ चुकी होगी। हमने फंक्शन जो है ना इस बटन के ऊपर क्लिक लगाया है, यानी कि हम जैसे बटन के ऊपर क्लिक करें तो हमारे पास जो ये प्रोडक्ट है, जो हमारे पास एक सिंगल प्रोडक्ट होगा वो हमारे पास cart के अंदर ऐड हो जाए। तो मैं अगेन आपको ब्राउज़र के ऊपर जाता हूँ, यहाँ पे दिखा भी देता हूँ। मैं इसको रीलोड कर लेता हूँ और यहाँ पे मैं इंस्पेक्ट करता हूँ और कंसोल में जाते हैं और कंसोल में मैं अगेन रीलोड करता हूँ तो यहाँ पे हमारे पास एक एम्प्टी एरे आ रहा है, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, जैसे मैं ऐड बटन के ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे चेक करो, अब हमारे पास जो है ना वैल्यू यहाँ पे आ चुकी है, ठीक है। I D one है, यानी कि हमने फर्स्ट जो है ना बटन यानी कि cart को ऐड किया है, उसके बाद टाइटल उसका आ रहा है, उसके बाद उसकी प्राइस आ रही है, इसके बाद उसके बाद हमारे पास इमेज उसकी आ रही है, ठीक है। उसके बाद अगर मैं सेकंड को ऐड करता हूँ तो हमारे पास देखो सेकंड भी हमारे पास ऐड हो चुका है। अब दो हमारे पास ऑब्जेक्ट आ चुके हैं इसके अंदर, जीरो इंडेक्स पे और वन इंडेक्स पे। उसके बाद थर्ड भी आप कर सकते हो, ठीक है। यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पे एक और चीज़ यहाँ पे आपको मैं दिखाता हूँ। जैसे मैं जो है ना अब हमारे पास तीनों cart जो है ना हमारे पास cart के अंदर ऐड है। अगेन मैं यहाँ पे ऐड करता हूँ वन को, तो यहाँ पे देखो मैं अलर्ट मिल रहा है यहाँ पे this item is already in your cart. तो ये कंडीशन यहाँ पे हमने जो लगाई थी ऐप डॉट जे एस के अंदर, ये वाली कंडीशन, तो ये हमारे पास यहाँ पे शो हो रही है, ठीक है। यानी कि duplicate cart आप यहाँ पे ऐड नहीं कर सकते, यानी कि एक ही cart को दोबारा आप ऐड नहीं कर सकते। तो I hope यहाँ तक जो है ना आपको समझ आ चुकी होगी। अब यहाँ पे हम एक और सेक्शन क्रिएट करेंगे जो हमारे पास cart का सेक्शन होगा, जिसके अंदर जो है ना हम अपने cart को डिस्प्ले कराएंगे यूज़र को। तो उसके लिए मैं अगेन जाऊँगा वी एस कोड एडिटर के अंदर और कंपोनेंट के अंदर जाके यहाँ पे एक न्यू फाइल क्रिएट कर लूँगा, जिसको यहाँ पे मैं नाम देता हूँ cart dot J S x. अब इसके अंदर जो है ना मैं बेसिक सा कंपोनेंट क्रिएट कर लेता हूँ एंड उसके बाद मैं जाऊँगा ऐप डॉट जे एस के अंदर और इसको यहाँ पे मैं इंपोर्ट करके यूज़ भी कर लेता हूँ। तो यहाँ पे मैं राइट करता हूँ इंपोर्ट और उसके बाद जो है ना मैं यहाँ पे राइट करता हूँ cart और इसके बाद जो है ना जो हम यहाँ पे हमने जो प्रोडक्ट लिस्ट जो है ना राइट किया था इसको यहाँ पे हम यूज़ कर लेते हैं इसके नीचे, ठीक है। फाइल को मैं यहाँ पे सेव कर लेता हूँ। अब हम अगेन जाते हैं cart डॉट जे एस के अंदर और यहाँ पे हम जो है ना कुछ क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है, कोई डेटा। तो यहाँ पे मैं जे एस यानी कि react फ्रैगमेंट का यूज़ करूँगा। उसके बाद यहाँ पे मैं एक डिव लूँगा और इसको मैं नाम दे दूँगा cart, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पे एक एच टू आएगा जो हेडिंग होगी, जिसके अंदर हम यहाँ पे राइट करेंगे your cart, ठीक है। अब हम जाते हैं ब्राउज़र के ऊपर, तो हम यहाँ पे देखो एक कंटेनर आ चुका है जिसके अंदर हमारे पास राइट हो क्या रहा है your cart. अब यहाँ पे हमने क्या करना है, हमने जो है ना यहाँ पे डिफरेंट वैल्यू को जो हम यहाँ पे ऐड करेंगे ना उनको हमने यहाँ पे शो कराना है। तो उसको शो कराने के लिए मैं यहाँ पे क्या करूँगा, वी एस कोड एडिटर के अंदर जाऊँगा और ऐप डॉट जे एस के अंदर जाने के बाद यहाँ पे हमने देखो एक यूज स्टेट क्रिएट किया था और उसके अंदर हमारे पास एक वेरिएबल था cart नाम, ठीक है। और इस वेरिएबल के अंदर हमारे पास जो है ना जो भी हम चीज़ ऐड करते थे वो इस वेरिएबल के अंदर स्टोर होती थी। इस वेरिएबल को अब हम एज अ प्रॉप सेंड करेंगे अपने cart dot J S file के अंदर। तो यहाँ पे हम जाएंगे नीचे और यहाँ पे जो है ना हमारे पास जो है cart है, यहाँ पे मैं राइट करूँगा cart item is equal to उसी वेरिएबल को यहाँ पे मैं राइट कर लूँगा, ठीक है।
अब इसको हम जो है ना एक्सेप्ट कर लेंगे cart के अंदर। तो यहाँ पे मैं जाऊँगा फंक्शन के अंदर, यहाँ पे मैं प्रॉप्स को जो है ना डिस्ट्रक्चर करूँगा और यहाँ पे मैं राइट करूँगा जो हमने ये cart आइटम राइट किया है इसको यहाँ पे पेस्ट, ठीक है। अब इस cart आइटम हमारे पास एक एरे में वैल्यू ले रहा है, यहाँ पे देखो एक एरे में वैल्यू ले, ले रहा है, ठीक है। अब इसकी वैल्यू को वन बाय वन प्रिंट कराने के लिए हम यहाँ पे जो है ना यूज़ करेंगे अपने मैप मेथड का, ठीक है। तो उसके पहले यहाँ पे मैं कर्ली ब्रैकेट्स लेता हूँ और इसके अंदर जो है ना सबसे पहले मैं राइट कर लेता हूँ cart आइटम और इसके बाद जो है ना इसकी मैं लेंथ चेक कर लेता हूँ, ठीक है। अगर cart आइटम की लेंथ इज इक्वल टू ज़ीरो होगी, यानी कि ग्रेटर देन ज़ीरो होगी, तो देन हमें यहाँ पे मैं ये वाली कंडीशन ट्रू होगी और हमें यहाँ पे जो है ना मैसेज शो हो जाएगा योर प्रोडक्ट। मैं यहाँ पे सिंपली राइट कर देता हूँ योर प्रोडक्ट, ठीक है। अगर हमारे पास जो है ना cart के अंदर कोई भी अभी वैल्यू नहीं हुई, यानी कि यूज़र का cart जो है ना वो अभी एम्प्टी है, तो यहाँ पे यूज़र को यहाँ पे शो हो जाए हमारे पास। यहाँ पे मैं राइट कर लेता हूँ पी टैग और उसके बाद जो है ना यहाँ पे मैं राइट करूँगा पी टैग के अंदर योर cart इज़ एम्प्टी, ठीक है। फाइल सेव कर लेता हूँ। अब मैं अगेन जाता हूँ ब्राउज़र के ऊपर, यहाँ पे मैं रीलोड करता हूँ। अब यहाँ पे देखो हमें जो है ना यहाँ पे अभी हमारा cart जो है ना एम्प्टी है, क्योंकि यूज़र ने कोई वैल्यू भी यहाँ पे ऐड नहीं की। और दोबारा जो है ना मैं यहाँ पे add to cart पे क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे देखो अब हमारे पास जो है ना वैल्यू ऐड हो चुकी है, ठीक है। इसमें यहाँ पे देखो योर प्रोडक्ट राइट होके आ चुका है। अब यहाँ पे हमें योर प्रोडक्ट नहीं चाहिए, जो भी हम प्रोडक्ट यहाँ पे ऐड करें ना वो हमें यहाँ पे शो हो जाए कि आपने जो है ना फर्स्ट वाला प्रोडक्ट जो है ना ऐड किया है या सेकंड वाला प्रोडक्ट ऐड किया है, तो ये हमें शो हो जाए। तो उसके लिए हम अगेन जाएंगे वी एस कोड एडिटर के अंदर और यहाँ पे जो हमने सिंपल ये योर प्रोडक्ट राइट किया है इसको मैं रिमूव करूँगा। और अब हम जो है ना इस cart आइटम के ऊपर मैप मेथड यूज़ करेंगे। तो मैं यहाँ पे राइट करूँगा cart आइटम डॉट मैप और इस मैप फंक्शन हमें एक रिटर्न करेगा क्या, जिसके हमारे पास सिंगल आइटम आएंगे, ठीक है। और इसके अंदर हम पैरेंथेसिस लगाएंगे और पैरेंथेसिस के अंदर जो है ना हम यहाँ पे आप राइट करेंगे अपने एच टी एम एल का कोड। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा एल आई, हमारे पास एक लिस्ट बनेगी। यहाँ पे एल आई की जो की होगी वो हमारे पास डिफरेंट होगी यहाँ पे, क्योंकि हमारे पास डिफरेंट वैल्यू आएंगी, ठीक है। तो यहाँ पे मैं राइट कर रहा हूँ atom dot I D, then उसके बाद जो है ना यहाँ पे मैं इसको क्लास नेम दे देता हूँ जो कि हमारे पास है cart आइटम नाम से, ठीक है। और इस एल आई के अंदर जो है ना हम एक इमेज ले लेंगे और इमेज के जो हमारे पास आएगा यहाँ पे जो एटम की इमेज आएगी वो हमारे पास आ जाएगी। और उसके बाद जो है ना आल्ट के अंदर हम यहाँ पे राइट करेंगे जो हमारे पास आइटम की टाइटल आएगा, ठीक है, आइटम डॉट टाइटल। Then उसके बाद यहाँ पे हम क्लास नेम इसको एक दे देंगे जो कि हमारे पास आएगी cart आइटम इमेज। फाइल को मैं सेव कर लेता हूँ और जो हमारे पास एक्सप्लोरर है इसको मैं यहाँ से क्लोज कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमने जो है ना इमेज भी ले लिया है। तो मैं अगेन ब्राउज़र के ऊपर जाता हूँ तो यहाँ पे देखो हमारे पास इमेज आ चुकी है, ठीक है। हमने फर्स्ट जो है ना प्रोडक्ट ऐड किया था, फर्स्ट प्रोडक्ट की हमारे पास इमेज आ चुकी है। अब यहाँ पे इसका टाइटल और इसकी प्राइस भी हम ले लेते हैं और एक बटन भी यहाँ पे हम लेंगे जो इसको रिमूव करने में हमें हेल्प करेगा। तो मैं अगेन जाता हूँ वी एस कोड एडिटर के अंदर और यहाँ पे हम जो है ना एक डिव ले लेंगे और इसको मैं यहाँ पे क्लास देता हूँ cart आइटम डिटेल्स, और इसके अंदर हमारे पास एच फोर आएगा जिसके अंदर हमारे पास टाइटल आ जाएगा आइटम डॉट टाइटल, और उसके बाद हमारे पास एक पी टैग आएगा जिसके अंदर जो है ना हम अपनी प्राइस शो करा देंगे, ठीक है, प्राइस डॉलर, और उसके बाद यहाँ पे हम वेरिएबल यानी कि आइटम डॉट प्राइस, ठीक है। यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब उसके बाद हम इस डिव के बाद है ना यहाँ पे एक बटन लेंगे जिसको यहाँ पे मैं क्लास नेम दूंगा B T N remove, sorry यहाँ पे B T N remove from cart, और उसके बाद जो है ना इसके अंदर हम यहाँ पे वैल्यू राइट कर देंगे रिमूव, ठीक है। अब यहाँ तक जो है ना I hope आपको समझ आ चुकी होगी। अब मैं जाता हूँ ब्राउज़र के ऊपर, तो यहाँ पे देखो अब हमारे पास जो है ना इसकी हेडिंग भी आ रही है, इसकी प्राइस भी आ रही है, और इस यहाँ पे हम इसको रिमूव भी कर सकते हैं। अब जो है ना यहाँ पे मैं ये जाता हूँ वी एस कोड एडिटर के अंदर और बस प्रॉपरली हमारे पास काम हो रहा है, ठीक है। अब मैं सेकंड को यहाँ पे ऐड करता हूँ, सेकंड भी हो चुका है, थर्ड भी हो चुका है। अब मैं कहता हूँ कि सेकंड को अब मैं दोबारा जो है ना Add to Cart करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे Add to Cart करूँगा तो यहाँ पे हमें देखो this item is already in your cart, और यहाँ पे ऑलरेडी हमारे पास है, इस वजह से हमें यहाँ पे एक मैसेज शो हो गया है, ठीक है। तो I hope यहाँ तक आपको समझ आ चुकी होगी। अब हम इसको रिमूव करेंगे, तो रिमूव करने के लिए हम यहाँ पे एक फंक्शन क्रिएट करेंगे। तो मैं अगेन जाता हूँ वी एस कोड एडिटर के अंदर और ऐप डॉट जे एस के अंदर, और उसके बाद यहाँ पे हैंडल Add to Cart बनाया था। अब यहाँ पे हम एक फंक्शन क्रिएट कर लेंगे जो हमारे पास रिमूव करेगा आइटम को। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं कमेंट देता हूँ हैंडल रिमूव फ्रॉम cart, और यहाँ पे मैं राइट करूँगा const handle remove from cart, और ये हमारे पास जो है ना एक प्रोडक्ट की आईडी लेकर, ठीक है। मैं यहाँ पे राइट करता हूँ प्रोडक्ट आईडी, क्योंकि हम जो है ना जैसे क्लिक करेंगे इस बटन के ऊपर तो ये हमें एक आईडी सेंड करेगा जो हम इस फंक्शन के अंदर जो है ना एक्सेप्ट करेंगे और उसके हिसाब से जो है ना यहाँ पे एक कंडीशन लगाएंगे। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा सेट cart, और सेट cart के अंदर जो है ना मैं यहाँ पे राइट करूँगा जो प्रीवियस cart जो हमारे पास है, यहाँ पे कॉल बैक फंक्शन यूज़ करूँगा प्रीवियस cart, और उसके बाद जो है ना इस प्रीवियस cart पे ऊपर जो है ना मैं क्या करूँगा अपना फिल्टर मेथड लगाऊंगा, ठीक है। अब फिल्टर मेथड क्या करेगा, यहाँ पे हमारे पास आइटम को चेक करेगा आइटम डॉट आईडी को कि वो हमारे पास जो है ना is equal to is equal to not में है प्रोडक्ट आईडी। तो हम सिंपली यहाँ पे जो है ना सिंग double equal to sign use करेंगे। अब यहाँ पे हमारे पास क्या हो रहा है, हमने यहाँ पे फंक्शन क्रिएट किया है जो हमारे पास जो है ना एटम को cart में से रिमूव करेगा। उसके बाद जो है ना यहाँ पे हमने सेट फंक्शन यूज़ किया है। ये सेट फंक्शन क्या करेगा, जो इसको न्यू एरे यहाँ पे मिलेगा, जो फिल्टर हमने यूज़ किया है, ये हमें एक न्यू एरे जो है ना बना के देगा, वो एरे इसमें स्टोर हो जाएगा और इस फंक्शन के जरिए हम यहाँ पे यूज स्टेट को अपडेट कर लेंगे और हमें यहाँ पे वैल्यू मिल जाएगी इस cart के अंदर, वेरिएबल के अंदर, ठीक है। अब यहाँ पे क्या हो रहा है कि जो हमारे पास हम चेक कर रहे हैं कि अगर हमारे पास आईडी जो हम सेंड कर रहे हैं, ठीक है, वो नॉट इक्वल है, उसको यहाँ से हमारे पास एरे में से रिमूव कर दो और जो बाकी हमारे पास वैल्यू बच रही है ना उनको कंबाइन करके एक न्यू एरे बना लो और न्यू एरे हमारे पास यहाँ पे सेट हो जाएगा, ठीक है। अब जो है ना इसका जो हमारे पास हैंडल रिमूव cart है इसको मैं यहाँ से कॉपी करता हूँ, एज अ प्रॉप्स यहाँ पे हम सेंड कर लेते हैं। यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट हो चुका है। अब हम इसको cart डॉट जेएस के अंदर जाके यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेते हैं और इसको जो है ना इस बटन के अंदर जो है ना हम यूज़ कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैं राइट करूँगा ऑन क्लिक, यानी कि हम जैसे इसके ऊपर क्लिक करें उसके बाद यहाँ पे हम कॉल बैक फंक्शन अप्लाई करेंगे और यहाँ पे और ये हमारे पास भेजेगा product dot I D, sorry यहाँ पे एटम डॉट आई डी हम भेजेंगे, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हम एटम ले रहे हैं तो हमारे पास यहाँ पे आएगा एटम डॉट आई डी, इसकी आईडी जो हमारे पास आएगी वो यहाँ पे सेंड करेगा, ठीक है। अब जैसे हम इस चीज़ को सेव करते हैं और अगेन जाते हैं ब्राउज़र के ऊपर। अब जो है ना हम फर्स्ट वाले को जो है ना रिमूव करना चाहते हैं, तो ये हम इसकी जब रिमूव पे क्लिक करेंगे तो इसकी आईडी जो है ना हमारे पास फंक्शन के अंदर जाएगी, जो हमने ये वाला फंक्शन क्रिएट किया था इस फंक्शन के अंदर जाएगी और इस फंक्शन के अंदर जाने के बाद जो है ना ये कंडीशन यहाँ पे अप्लाई होगी और वो चेक करेगा ये हमारे पास जो है ना मैच नहीं हो रहा, ठीक है। यहाँ पे हम चेक करें आइटम डॉट आई डी जो है ना इसके साथ मैच ना हो, ठीक है, तो उसको यहाँ से हमारे पास रिमूव कर देगा, यानी फर्स्ट वाले को रिमूव कर जो बाकी दो हमारे पास बचेंगे ना उनको हमारे पास एक न्यू एरे के अंदर कंबाइन करके हमें यहाँ पे डिस्प्ले करा देगा, ठीक है। तो जैसे मैं यहाँ पे क्लिक करता हूँ, देखो फर्स्ट वाला रिमूव हो चुका है। अब सेकंड वाले को भी, सेकंड भी रिमूव, थर्ड भी रिमूव, अभी हमारे पास कोई चीज़ नहीं है। अब दोबारा ऐड करते हैं, ठीक है। अब जो है ना अगेन ऐड करता हूँ। अब मैं कहता हूँ कि इसको मैं जो है ना ऐड करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे हमारे पास ऑलरेडी ऐड है, तो हमारे पास यूज़र को यहाँ पे मैसेज डिस्प्ले हो चुका है, ओके। उसके बाद जो है ना हम इसको जो है ना रिमूव करना चाहते हैं, तो यहाँ पे मैं कहता हूँ कि हमें जो है ना wireless headphone add to cart में नहीं चाहिए हमें, तो इसको मैं रिमूव कर लूँगा, तो हमारे पास रिमूव हो चुका है। तो आई होप आपके लिए ये वीडियो हेल्पफुल रही होगी and thanks for watching and I will see you in the next video.